नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। जब भी हम कोई हैवी साड़ी या फिर चौड़े बॉर्डर वाला साड़ी लेते हैं, दो तीन बार तो ठीक है पहन लेते हैं, लेकिन डेली यूज़ के लिए अक्सर हम क्या करते हैं कि उसका जो बॉर्डर होता है उसको निकाल लेते हैं, फिर वो यूँ ही पड़ा रहता है। तो आज उसी चौड़े बॉर्डर का Reuse करके मैं बहुत ही सुंदर सा ये बैग बना रही हूँ। ये जो बैग है ना, दिखने में जितना सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है। इस बैग में सामने की तरफ एक बड़ा सा पॉकेट है और इसके अलावा एक पॉकेट बैग में अंदर की तरफ है, छोटा सा पॉकेट अंदर की तरफ मैंने इसमें लगाया है। अब आइए शुरू करते हैं बनाना इस बैग को। इस बैग को बनाने के लिए हमें सबसे पहले इस तरह का ये दो पीस लेना है। ये वेलवेट का कपड़ा है, दोनों ही बराबर हैं। अब ये दोनों जो पीस है ना, इन दोनों को पहले हमें क्विल्ट करना है। तो क्विल्टिंग के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा अस्तर और फोम। अस्तर के लिए आप कोई भी नया पुराना कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये मैंने फोम लिया है, आप फोम की जगह जो शॉपिंग बैग आता है ना उसको भी ले सकते हैं। उसके ऊपर रखेंगे हम मेन फैब्रिक। जो दोनों पीसेस हैं दोनों का मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तो दोनों की लंबाई 15 इंच है और चौड़ाई भी 15 इंच है। तो 15 बाई 15 का इस तरह का दो पीस मैंने लिया है। अब इन तीनों को मिला के इस तरह से सिल लेना है। स्क्वायर शेप में इस तरह से मैंने क्विल्ट कर लिया है। अब देखिए इसको क्विल्ट करने के बाद दोनों में से कोई सा भी एक पीस लेना है हमें। अब एक पीस लेंगे और उसमें ऊपर से नीचे की तरफ दो इंच पे निशान लगाना है। तो ये देखिए ये दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब उसके बाद ये जो निशान लगा है ना उसके नीचे दो इंच के नीचे इस तरह से ये जो बॉर्डर है साड़ी का इसको इस तरह से रखते हुए सिल लेना है। तो ये देखिए ये जो बॉर्डर है इसको मैं ऊपर की तरफ से लगाना शुरू कर रही हूँ। अब ये देखिए ऊपर की तरफ दो इंच पे हमें इस तरह से कट करना है। यहाँ पर कट करने के बाद जिप को लगाना है। तो देखिए कपड़े के ऊपर जिप को इस तरह से पहले उल्टा रखेंगे और इसको सिल लेंगे। उसके बाद इसको पलट कर इसके ऊपर हम प्रेस स्टिच करेंगे। जिप को ऊपर की तरफ करते हुए प्रेस स्टिच करना है। अब जो कपड़े का दूसरा भाग है उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाते हुए सिलना है। इस तरह से दोनों को मिलाते हुए सिल लेंगे। अब इसको भी पलट कर दूसरी साइड प्रेस स्टिच कर लेंगे। अब जिप लगाने के बाद इसी के साइज का हमें प्लेन कपड़ा चाहिए पॉकेट बनाने के लिए। तो इस तरह का ये देखिए प्लेन कपड़ा मैंने लिया है। अब दोनों को इस तरह से बराबर मिलाते हुए चारों साइड से सिल लेना है। अब इसको चारों साइड से सिल लेते हैं दोनों को मिला के।
जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है साइड से सबको काट के बराबर कर लेंगे। तो अब ये देखिए बड़ा वाला पॉकेट बन गया है। उसके बाद हमें दूसरा वाला पीस लेना है, उसमें हमें अंदर की तरफ पॉकेट लगाना है। तो ये छोटा सा ये कपड़ा लिया है मैंने, इसकी जो लंबाई है वो है साढ़े आठ इंच यानी कि एट एंड हाफ इंच और चौड़ाई है इसकी छः इंच यानी कि सिक्स इंच। अब इसके ऊपर हमें जिप को लगाना है, तो कपड़े के ऊपर जिप को इस तरह से उल्टा रख के सिल लेंगे। उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करेंगे और इस पर हम प्रेस स्टिच करेंगे। अब जिप लगाने के बाद इसको हमें बैग में देखिए अंदर की तरफ एकदम सेंटर में रखते हुए चारों साइड से और तीन तरफ से इसको मोड़ते हुए सिल लेना है। एकदम देखिए बीचों बीच इस तरह से रखते हुए और ये किनारा इस तरह से फोल्ड करते हुए और सिल लेना है। अब ये छोटा वाला पॉकेट भी बन गया है। इसके बाद हम इसमें जो बेल्ट लगाएंगे उसको तैयार कर लेते हैं। तो ये दो पीस मैंने लिया है, दोनों बराबर है। दोनों की जो लंबाई है वो है ट्वेंटी वन इंच और चौड़ाई है थ्री इंच। अब क्या करना है, हमें दोनों किनारे से इसको इस तरह से मोड़ना है, फिर बीच से इस तरह से मोड़ के सिल लेना है। इसी तरह से दूसरा बेल्ट भी तैयार कर लेना है। तो दोनों बेल्ट रेडी हो गया। अभी इसे हमें बैग में लगाना है। तो देखिए दोनों साइड से चार इंच पे इस तरह से निशान लगाएंगे। अब ये चार इंच पे निशान लगाने के बाद जो दूसरा वाला पीस है उसमें भी इसी के बराबर निशान लगा लेना है। तो इस तरह से इसको रखते हुए और ऊपर की तरफ इसमें भी बराबर पे निशान लगा लेंगे। अब जो बेल्ट है उसको जो निशान हमने लगाया है उसके ऊपर रखते हुए इस तरह से और सिल लेना है। तो ये दोनों में बेल्ट लग गया है। अब इसमें हमें ऊपर की तरफ जिप को लगाना है। तो ये देखिए ये जिप मैंने लिया है, इसमें दो रनर डाला हुआ है। अब देखिए इसको कपड़े के ऊपर उल्टा रख के पहले सिल लेना है। अब दूसरा वाला जो कपड़ा है उसको जिप के दूसरे साइड में इस तरह से मिलाते हुए सिल लेना है।
अब इसको पलट कर इस पर हम दोनों साइड से प्रेस स्टिच करेंगे। तो ये ध्यान रखना है कि जब प्रेस स्टिच करें ना तो बेल्ट ऊपर की तरफ रहे। अब ये देखिए जिप लगाने के बाद इसको हमें क्या करना है, इस तरह से पलट के और तीनों साइड से सिल लेना है। अब इसको देखिए एक साइड से सिलना शुरू करेंगे और तीन साइड इसको सिल लेंगे। अब ये तीन साइड सिल गया है। अब दो इंच चौड़ा कपड़ा लेंगे हम और पीछे की तरफ एक इंच मोड़ते हुए और इसको पूरा एक साइड सिल लेंगे। अभी पूरा पाइपिंग करने के बाद ही इसमें हम नीचे का जो बेस है उसको रेडी करेंगे, तो उससे क्या है ना फिनिशिंग अच्छी आती है। तो ये एक साइड पूरा सिल गया है। अब इसको दूसरी तरफ पलटेंगे और इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए सिल लेंगे। तो अब ये पाइपिंग हो गया है। अब हम नीचे का बेस तैयार करते हैं। तो दोनों साइड से डेढ़ इंच पे यानी कि वन एंड हाफ इंच पे इस तरह से निशान लगा लेना है। तो ये देखिए डेढ़ इंच का इस तरह से बॉक्स हमें बना लेना है दोनों साइड। तो ये दूसरी साइड भी इसी तरह से हमें डेढ़ इंच का बॉक्स बना लेना है। दोनों साइड से देखिए डेढ़ इंच पे मार्क कर लेना है इस तरह से। अब ये जो मार्क हमने किया है ना इसको कट कर लेना है। अब इसको कट करने के बाद देखिए ये जो दोनों सिलाई है ना दोनों को इस तरह से मिलाते हुए बराबर और पूरा इसको सिल लेना है। अब इसको सिलने के बाद ना इस पर पाइपिंग कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से पीछे की तरफ थोड़ा सा कपड़ा मोड़ते हुए दोनों साइड और इसको पूरा सिल लीजिए। अब इसको पलट कर डबल फोल्ड करके सिल लेना है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरा वाला जो साइड है उसको भी सिल के और उसमें पाइपिंग करना है। तो फटाफट इसको भी कर लेते हैं।
तो अब ये देखिए ये पाइपिंग हो चुका है। तो ये बैग कुछ इस तरह से शेप इसका आया है। अब इसको सीधा करके देख लेते हैं। तो देखिए बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर सा ये बैग बन के तैयार हुआ है। जो हमारे पास बेकार पड़ा हुआ लेस था उसका भी यूज़ हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.